माधवपुर गांव में सुरेश नाम का एक मजदूर अपनी पत्नी लक्ष्मी और बेटी मीनू के साथ रहता था। सुरेश मेहनत मजदूरी करने के लिए शहर में अकेले रहता था। लक्ष्मी और मीनू गांव के कुछ घरों में मजदूरी करने जाती थी। दोनों माँ बेटी भगवान राम की परम भक्त थी। दोनों सुबह सुबह नहा धोकर पूजा पाठ करती, प्रार्थना करती थी। एक दिन, माँ, हम भगवान राम की इतनी भक्ति करते हैं, कभी भगवान हमारी सुनते क्यों नहीं है? बेटा, भगवान हमेशा हमारी सुनते हैं, परंतु हमने जो पिछले जन्मों में कर्म के बीज बोए हैं उन्हें तो हमें ही भुगतना पड़ेगा ना। तो भक्ति करने का क्या फायदा? शायद भगवान को हम पर दया आ जाए और हमारा जीवन सुधर जाए। कभी तो उनके दिल में हमारे लिए प्रेम उपजेगा। क्या भगवान राम पढ़ाई में भी मेरी मदद करेंगे? हाँ बेटी, भगवान अपने भक्तों को कभी निराश नहीं करते। अपने भक्तों को दुखी देखकर उनका हृदय छलनी हो जाता है। वो तो मौका देखते हैं कि कब हमारे कमाई थोड़े सुधरे और कब वो हमारी मदद करे। मीनू के मन में माँ की कही उस बात की गांठ बंध गई थी। मीनू पढ़ने में बहुत होशियार थी। अपनी कक्षा में शुरू से ही प्रथम आती थी। वो अपनी सफलता का पूरा श्रेय हमेशा prabhu shri ram को धन्यवाद देकर करती थी। उसे महसूस होता था कि उस पर प्रभु की ही कृपा थी कि वो उसे हर वक्त रास्ता दिखाते हैं। उसके सहपाठी उसकी सफलताओं से जलते थे। एक बार उसकी सहेली, क्या हरदम पढ़ाई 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 करती है? या पढ़ाई या भगवान राम, इसके अलावा तेरे पास कोई काम नहीं है क्या? चल आज स्कूल नहीं जाएंगे, सिनेमा देखने चलते हैं। मेरे पिताजी बड़ी मुश्किल से हमारे लिए दो वक्त की रोटी का इंतजाम करते हैं। मैं कैसे सिनेमा देखने जा सकती हूँ? मैं और मेरी माँ सारे दिन खटते हैं, तब कहीं जाकर स्कूल की जरूरतें पूरी कर पाते हैं। तुम लोग जाओ, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। गीता चली गई, पर वो लोग अक्सर उससे बहला फसलाकर कक्षाएं छोड़ने और इधर-उधर घूमने का कहते थे और उसके साथ खेलने को भी बोलते थे। वो अपनी पढ़ाई और प्रभु राम को छोड़कर कहीं नहीं जाती थी, उन्हीं की शरण में रहती थी, इसलिए उस पर इतने बातों का कोई असर नहीं होता था। हमेशा मेहनत से पढ़ाई करती रहती थी। उसके जीवन का सिर्फ यही ध्येय था, पढ़ाई और prabhu shri ram की भक्ति। कुछ वर्षों के बाद जब उसका बारहवीं का बोर्ड का परिणाम आया, माँ, माँ, आज हमारे सपने पूरे हो गए। prabhu shri ram को हम पर दया आ गई माँ। मैंने पूरे जिले में सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया है। मुझे यूनिवर्सिटी की तरफ से वजीफा भी मिलेगा। अब तुम्हें मेरी आगे की पढ़ाई की चिंता करने की जरूरत नहीं है। मैं कहती थी ना कि श्री राम को जरूर हम पर दया आएगी। उन्होंने हमारी सुन ली। पति पत्नी की आंखों से खुशी के आंसू बह रहे थे। माँ, मैं एक दिन बहुत बड़ी अफसर बनकर अपने prabhu shri ram और तुम दोनों का नाम ऊंचा करूंगी। मीनू पूरी लगन से मेहनत करती रही। अब वो दोनों पिता के पास शहर में रहती थी। मीनू कुछ बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने लगी थी। उसकी माँ लोगों के घरों में खाना बनाने लगी थी। उसके पिता मेहनत मजदूरी करके जो कुछ भी लाते थे उसी से पूरा परिवार का गुजारा होता था। शहर में खर्चे ज्यादा थे पर आमदनी भी बढ़ गई थी। लेकिन लक्ष्मी, उसकी माँ, ज्यादा मेहनत करने की वजह से बीमार रहने लगी थी। एक दिन, माँ, अगले महीने मेरी प्रतियोगिता वाली परीक्षा है, इसलिए अब मैं किसी काम में तुम्हारी मदद नहीं कर पाऊंगी। ठीक है बेटा, तुझे कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। राम जी की कृपा से सब कुछ हो जाएगा। अगले महीने उसकी परीक्षा हुई। कुछ महीनों बाद उसका परिणाम आया तो उसका चयन पुलिस के बड़े अधिकारी पद के लिए हो गया था। वो बहुत खुश थी। सबसे पहले वो भागकर मंदिर गई और भगवान के सामने फूट फूट कर रोई। हे प्रभु, आपने मेरी सुन ली। अब मैं सबके सामने सिर उठाकर जी सकती हूँ। तुमने हमारा जीवन खुशियों से भर दिया। जब वो घर पहुंची तो उसके कदम फूल की तरह हल्के थे, परंतु घर जाकर उसने देखा कि उसकी माँ को अस्पताल में ले जाया जा रहा था। माँ, माँ, क्या हुआ तुम्हें? मीनू तुरंत माँ के साथ अस्पताल पहुंच गई। दूसरे दिन ही उसकी माँ को छोड़ दिया गया था। माँ ने जब ये खुशखबरी सुनी, उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। अपनी मेहनत और लगन से अब वो पुलिस ऑफिसर बन गई। उसके माता-पिता अब मजदूर नहीं थे। मीनू ने अपनी नौकरी में भी बहुत ईमानदारी और सच्चाई दिखाई। अब हर सुबह वो तीनों बैठकर भगवान की आराधना करते थे। इसके बाद ही वो कहीं निकलते थे। अब उनके जीवन में कोई दुख नहीं था।
ये उस समय की बात है जब भारत में नवाब का शासन चल रहा था। एक दिन नवाब अपने चारों तरफ भारत का नक्शा, पृथ्वी का नक्शा, ग्लोब और बहुत सारी भौगोलिक ग्रंथ लेके बैठे।
नवाब चिल्लाते हुए बोले, ले जाओ ये सब मेरे पास से। ये ग्रंथ सब किसी काम के नहीं हैं। इसमें मुझे अपने प्रश्न का उत्तर नहीं मिल रहा है। कुछ राजकर्मचारी सारे ग्रंथ ले गए और नवाब के आगे फल से भरी एक टोकरी को रख दिया। नवाब कह रहे थे, उस प्रश्न ने मेरे मन को पूरा विचलित करके रख दिया है। उसका उत्तर नहीं मिला तो मुझे शांति नहीं मिलेगी। ना तो अच्छी तरह से खा पाऊंगा, ना ही अच्छी तरह से सो सकूंगा। यह कह के नवाब फल खाने लगे। मंत्री ने कहा, नवाब जी, राजा देवेंद्र राजबर्मन एक ज्ञानी आदमी हैं। वो ऐसे कितने मुश्किलों का समाधान कर चुके हैं। आप उनके निकट बुलावा भेजिए। नवाब ने तुरंत आदेश दिया और दूत राजा देवेंद्र राजबर्मन को यह सूचना देने गया। नवाब बोले, अरे ऐसा भी कोई आदमी है जो मेरे प्रश्नों का उत्तर दे सके? अरे वाह, मुझे बहुत सुकून मिलेगा, कितना मजा आएगा। राजा देवेंद्र राजबर्मन तुरंत नवाब के दरबार में उपस्थित हुए और बोले, प्रणाम नवाब, बोलिए, मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूँ? आप तो बहुत ज्ञानी पुरुष हो। मैं आपसे बस दो आसान से सवाल पूछूंगा, जैसे भी हो मुझे उसका उत्तर चाहिए। पूछिए नवाब, मैं आपकी सेवा में हमेशा हाजिर हूँ। नवाब वो ग्लोब पकड़ के बोले, मुझे बताइए पृथ्वी की गोलाई कितनी है और ऊपर से नीचे तक दूरता कितनी है? और मेरा दूसरा प्रश्न है, आसमान में कितने तारे हैं? राजा देवेंद्र राजबर्मन हैरान होके बोले, आप ये क्या बोल रहे हैं नवाब? पृथ्वी का नाप, आसमान के तारे? नवाब बोले, हाँ राजा, यदि तुम मुझे सही सही उत्तर दे दोगे तो मैं तुम्हें पुरस्कृत करूंगा, नहीं तो तुम्हारा राजपाट छीन लूंगा। राजा देवेंद्र राजबर्मन विचलित होके अपने बगीचे में इधर से उधर आ जा रहे थे। तेनाली रामन, जो कि राजा के एक प्रियजन थे, उन्होंने राजा से मुलाकात की और कहा, महाराज, आप दो दिन से कहाँ गए थे? मैंने आपको बहुत ढूंढा, मगर कहीं पे भी आपको नहीं पाया।
राजा बोले, तेनाली रामन, मुझे तुम ही बचा सकते हो। उस दिल्ली के नवाब ने मुझसे एक बहुत टेढ़ा सवाल पूछा है। यदि मैंने उस सवाल का उत्तर नहीं दिया तो मुझे इस राजपाट से हाथ धोना पड़ेगा। तेनाली रामन एक बहुत ही तीखी बुद्धि वाले व्यक्ति थे। उन्होंने राजा को आश्वस्त किया और उस सवाल के बारे में पूछा। राजा ने कहा, पृथ्वी की ऊपर से नीचे तक नाप कितनी है, गोलाई का नाप कितना है और आसमान में तारे कितने हैं? तेनाली रामन कुछ सोचने लगे और बोले, हम्म, आप नवाब के पास संदेश भेजिए कि वो एक लाख स्वर्ण मुद्रा अग्रिम देंगे और एक साल बाद इसका उत्तर मिलने के लिए भी बोल दीजिए। तेनाली रामन खुशी खुशी राजा से स्वर्ण मुद्रा लेके उत्तर ढूंढने के लिए निकल पड़े। ऐसे कुछ महीने बीत गए। एक साल पूरा होने के लिए कुछ ही दिन रह गए थे। सब लोग तेनाली रामन के बारे में बहुत कुछ बोलने लगे। कोई कह रहा था, अरे देखो तो, तेनाली रामन तो अच्छा पैसा लेके देश विदेश घूम रहे हैं, अच्छा खाना खा रहे होंगे, विभिन्न प्रकार की कला उनको देखने को मिल रही होगी। फिर किसी ने कहा, अरे मैंने तो तेनाली रामन को एक भेड़शाला में देखा था। वो भेड़ पकड़ के भेड़ की ऊन गिनने के लिए कह रहा था। मुझे लगता है तेनाली रामन पागल हो गया है। अरे मगर तेनाली रामन ने तो मेरी दुकान से दस बंडल धागा गिनने के लिए लिया है। वो हमारे स्कूल आए थे और हमको कह रहे थे कि कुछ अनसुलझे धागे सुलझा देने के लिए चाहिए। मुझे तो लगता है तेनाली रामन का मरना सुनिश्चित है। एक साल बाद तेनाली रामन नवाब के दरबार में पहुंचे। सब लोग भी वहां पर इकट्ठा हुए उत्तर सुनने के लिए। सब बहुत ही उत्साहित थे। तेनाली रामन कुछ भेड़ और टोकरी में लकड़ी भर के अनसुलझे धागे लेके वहां पे उपस्थित हुए। नवाब ने पूछा, बोलो तेनाली रामन, मेरे सवाल का उत्तर दो। तेनाली रामन बोले, हुजूर, इस टोकरी में जितने धागे हैं वो धागे पृथ्वी की गोलाई और ऊपर से नीचे तक के नाप के बराबर होंगे। तुरंत नवाब ने निर्देश दिया, इन धागों का नाप लिया जाए। कुछ मंत्री बोले, नहीं हुजूर, इतने अनसुलझे धागों को खोलना नामुमकिन है।
तेनालीरामन बोले, ठीक बात है हुजूर, कोई भी पृथ्वी को सही रूप से नाप नहीं सकता। नवाब ने कहा, और मेरे दूसरे सवाल का जवाब? हुजूर, इन भेड़ों के शरीर में जितनी ऊन है उतने तारे आकाश में हैं। तो फिर भेड़ों की ऊन गिनी जाए। यह कह के नवाब जोर जोर से हंसने लगे। हा हा हा, तेनालीरामन, मैंने दोनों ही बेमतलब के सवाल किए थे, जिसका ऐसा ही उत्तर मुझे मिलना चाहिए था। वो जो भी हो, तुम्हारे जैसा चालाक इंसान मैंने कहीं भी नहीं देखा। तुम्हारे उत्तर ने मेरे मन को शांति दी। ये लो और एक लाख स्वर्ण मुद्रा, ये तुम्हारी बुद्धि की करामात के लिए तुम्हारा पुरस्कार है।